यह प्यार ना होगा कम जिन्पिंग तेरी कसम यह हमारे मोदी जी की तरफ से गाना आज चीन के वो पेश है कितने ही कर ले सितंफ गल्वान में अच्छा यह एक तरफा प्यार है ऐसा लगता है मोदी जी का चीन से बड़ा एक तरफा प्यार लग रहा है वन वे ट्राफिक गल्वान में चीन हमारी सीमा के भीतर आकर बैठा फिर बीस जवान बहदुर जवान शहीद भी हुए उसके बाद क्लीन चिट प्रधान मंत्री ने दी उसके बाद जैशंकर जी ने तो नतमस्तक हो गए पूरी तरह से इलाव वो तो बड़ी एकॉनोमी है हम तो छोटी एकॉनोमी हम उनसे कैसे मुकाबला करें तो जो नुकसान प्रधान मंत्री जी ने क्लीन चिट चीन को देकर पहुंचाया हिंदुस्तान को उससे दोहरा नुकसान जैशंकर जी के स्टेट्मेंट से हुआ ना केवल चीन को बलकि ऐसे तमाम ताक्तों को जो शायद हिंदुस्तान से उनकी अर्थवस्था बड़ी हो या किसी और स्तर पर वो हमसे जादा मजबूत हो अब उनके मन में आ गया कि हिंदुस्तान मजबूत देश पर कभी जवाब नहीं देता वो साहस नहीं दि देखा कैसे लाल कालीन बिछाए गए चीन के जो विदेश मंत्री हैं उनके स्वागत में आप जूला जूलते हमें कोई दिक्कत नहीं महमान है आप जूलिए लेकिन आज आप LAC पर वारता चीन से कर रहे हैं देश की संसद में आप ये चर्चा करना पसंद नहीं करते 17 राउंड वारता आपकी चीन से मिलिटरी स्तरकी हो चुकी है नतीजा क्या निकला आप देश को नहीं बताना चाहते और जब आप कहते हैं कोई घुसा ही नहीं तो ये बातचीत LAC के किस मुद्दे पर चल रही है या तो आपने तब जूट बोला था माफी मांगिए या आप कुछ अब छुपा रहे हो बताइए दोनों में से एक चीज हो सकती है ऐसा तो हो नहीं सकता कि जब कोई घुसा ही नहीं तो आप यूँँ बातचीत करने चले गए कोई मजाक तो होता नहीं है तीन साल पहले 20 अपरेल 2020 को जिन पॉइंट्स पर हमारी सेना हमारे फोर्सेज गष्ट लगा पाते थे आज तीन साल होने वाले हैं अगले महिने की 20 तारिक को हो जाएंगे नहीं लगा पा रहे हैं पैसठ पेट्रोलिंग पॉइंट्स में से 26 हमारी कंट्रोल से हमारे हाथ से जा चुके हैं यह सब तथ्य सब को मालूम है ऐसा नहीं कि कोई पहली बार आपने सुने हैं या पहली बार मैंने बोले हैं ना केवल कॉंग्रेस पार्टी के मंच से विशेशग्य बता चुके हैं सैटलाइट इमेजरी बता चुकी है सेवा निवरित सैने अधिकारी बता चुके हैं के पेट्रोलिंग पॉइंट्स PP10, PP11, PP11A, PP12, PP13 पे अब हमारे जवान नहीं जा सकते। यह यथा स्थिती। यह स्थिती है वस्तु स्थिती चीन के हमारी बॉर्डर पे चीन के साथ यह है। और होट्स्प्रिंग और घोगरा में पेट्रोलिंग पॉइंट 15 और पेट्रोलिंग पॉइंट 17 ए हमारे नियंत्रन से बाहर जा चुका है। Chinese Foreign Minister is on Indian soil, the Indian EAM External Affairs Minister is discussing the LAC with them, we want to know whether PP10, PP11, PP11A, PP12, PP13 of Depsang Plains and PP15 and PP17A of Hot Springs and Ghogara, Are we raising it strongly enough to get these petrolling points back? And then of course जो चाइना ने जो जमफेरी रिज जिससे सिलीगूडी कॉरिड़ हमारा खत्रे में आ गया है। जो गेटवे हैं North Eastern States पर बड़े खुश थे कल प्रधान मंत्री जी मुस्कुरा रहे थे कि हम जीत गए हम जीत गए नॉर्थीस्ट आप नॉर्थीस्ट का चुनाव जीत जाएं और पूरा नॉर्थीस्ट हार जाएं इस थिती पर आप ले आए हैं। यह सिली गूरी कॉरिडॉर जो होता है यह सबसे जादा महतुपूर है हमारे लिए हमारे हितों के लिए हमारे नॉर्थीस्ट के हितों के लिए आपके लिए सिफ चुनाव जीतना महतुपूर है और नॉर्थीस्ट भले आप पूरा देश हार जाया उनको कोई आपती नहीं क्या इस पर चर्चा होगी और जो 26 मीटिंग वर्किंग मेकानिजम फॉर कंसल्टेशन और कॉर्डिनेशन और इंडिया चाइना बॉर्डर अफेर्स हुई थी क्या उसमें 20 अपरेल 2020 से पहले की यह था स्थिती के बारे में चर्चा हुई अगर हुई तो चीन ने क्या बोला और हमने प्रतियुत्तर में क्या बोला यह सब बातें देश जानना चाहता है आप लाल कालीन बिशाईए चलिए वो भी हम बरदाश कर लेंगे आप लाल आंख नहीं दिखा सकते हम वो भी बरदाश कर लेंगे हमें मालूम है कि आप को पसंद है चीन हमें आपके रिष्टे मालूम है चीन से हमें ये मालूम है जब आप गुजरात के मुख्यमंत्री थ हमें मालूम है कि आपको अमेरिका से वीजा नहीं मिल रहा था हमें मालूम है आपको लेंडन का वीजा नहीं मिल रहा था यूके का हमें मालूम है आपको चीन से वीजा मिल जाता था आप चले जाते थे बारवार स्मार्ट सिटी बनवाएंगे जी गुजरात के मुख्यमंतरी उस वक्त कहते थे चीन हमारी मदद करेगा गुजरात में स्मार्ट सिटी बनाने गुजरात में तो स्मार्ट सिटी नहीं बनी अरुनाचल प्रदेश में चीन की एक स्मार्ट सिटी बन गई ये ये देखिया फरक तो वादा तो मोदी जी ने ठीक किया था कि स्मार्ट सिटी ब लाके नहीं विश्वास में लिया, कि साब ऐसा हो गया है, बताइए अब आगे क्या करना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं हुआ, बाहर की सैटलाइट इमेज से हमें मालूम पड़ता है, फिर दो दिन डिबेट्स होती हैं, चार-पांच बार हम प्रेस कॉंफरेंस करते हैं, आट- सिती चीन के साथ बना आई है, और जैशंकर जी को एक आखिरी में मैं सलहा दूंगा, उसके बाद सुप्रिया जी आप से बात करेंगी, अर्थवियस्था छोटी हो सकती है, हमारी सेना का कलेजा बहुत बड़ा है, उसको कम मता किया, हमारी सेना के कलेजे का अपमान मत करिय आइंदा जब मूँ खोलें, तो सोच समझ कर बोलें जैशंकर जी, पड़े लिखे व्यक्ति हैं, डिप्लोमाट रहे हुएं, डिप्लोमाट को सिर्फ एक चीज की ट्रेनिंग सबसे अच्छी होती है, कि कब क्या और कितना बोलना है, नपातुला बोलने की एक ट्रेनिंग ह साथ भी उन्होंने धोका किया है, इस तरहें की हलकी बात करके. झाल